Hey guys, hello everyone, how are you friends, dear all. आज मैं आप लोगों के लिए wildlife sanctuaries का एक वीडियो लेकर आई हूँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और एक्सपेक्टेबल टू आस्क है, यानी पूछे जाने में क्वेश्चन क्वेश्चंस देखें तो एग्जाम में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को ज़रूर यहाँ से मिलेंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत ही केयरफुली और एंड तक सुनिएगा, ये आप सबसे रिक्वेस्ट है। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा और एंड तक सुने। QCL को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, क्योंकि आपको हर नोटिफिकेशन टू द टाइम मिल जानी चाहिए। <clears throat> QCL को सब्सक्राइब करने से आपको निश्चित ही लाभ होगा, ये मेरी गारंटी है। आप लोग प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, अच्छे कमेंट सेंड करें। मेरे मोटिवेशन और आपके बेनिफिट के लिए ये सब ज़रूरी है। World wildlife sanctuaries, what is this? Wildlife sanctuary specifically <clears throat> wildlife animal के रहने के लिए, घूमने के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए एक स्पेसिफिक एरिया बना दिया जाता है जिसमें उनकी फ्रीडम को कोई डिस्टर्ब ना करे, किसी तरह का हैरेसमेंट ना हो। बहुत सिंपल लैंग्वेज में समझा रही हूँ, बहुत सिंपल ज़बान में। Wildlife sanctuary वो होती है जहाँ बड़े जंगली जानवरों को रखा जाता है, जैसे elephant, buffalo, musk deer, etcetera etcetera, tiger. तो बहुत ही मतलब यूज़फुल है उनके लिए, यानी कि कहें तो basically protection of animal, freedom of animal, यानी जानवरों की रक्षा करने के लिए और उनके विकास के लिए एक विशेष एरिया चिन्हित कर दिया जाता है जो wildlife sanctuary कहलाता है। आपको लास्ट वीडियो किए थे नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व के दो वीडियो, दोनों में बताया था कि सबसे कम रिस्ट्रिक्टेड एरिया जो होता है वो बायोस्फीयर रिजर्व का होता है और उससे थोड़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन होती है, यानी कि थोड़ी सी छूट होती है बस किसमें, wildlife sanctuary में। और फुल्ली रिस्ट्रिक्टेड एरिया जो होता है वो नेशनल पार्क में होता है। नेशनल पार्क जो होते हैं, नेशनल पार्क फुल्ली रिस्ट्रिक्टेड होते हैं और वहाँ सिर्फ गवर्नमेंट की परमिशन से रिसर्चर्स ही जा सकते हैं।
अदरवाइज़ वहाँ पर जाना अलाउ नहीं होता। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में क्या होता है कि जैसे कोई शेड्यूल ट्राइब्स वहाँ के पर्टिकुलर रहने वाले हैं या बहुत कोई इम्पोर्टेंट रिसर्च है तो वो कोई लकड़ी काटने या कोई जड़ी बूटी का कोई वहाँ पे पेड़ पौधा है जो वो जानते हैं तो वो लेने ओनली जा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि एनिमल हैरेसमेंट किसी तरह का डिस्टर्बेंस या उनको किसी तरह का फ्रीडम में कोई भी कमी फील नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह से कोई भी फ्रीडम में थोड़ा सा भी उन्हें ह्यूमन एक्टिविटीज़ की फीलिंग नहीं आनी चाहिए एनिमल्स को। तो बहुत मामूली सी रिस्ट्रिक्शन फ्री किया गया है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, अदरवाइज़ रिस्ट्रिक्टेड एरिया है, बस थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शन कम की गई है। तो number one fully restricted area कौन सा है? नेशनल पार्क, उससे थोड़ी कम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में और उससे भी कम बायोस्फीयर रिजर्व में। अगर हम कम यानी मिनिमम रिस्ट्रिक्टेड एरिया कहें तो किसको कहेंगे? बायोस्फीयर रिजर्व को। 2017 तक भारत में कुल पाँच सौ सैंतीस वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ sanctuaries थी। अभी मैंने करंट डाटा नहीं देखा है कि कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी और इसमें कम या ज़्यादा हुई हैं। अगर कुछ ऐसा पॉइंट्स मुझे मिलेंगे तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी, आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो मेरी बात समझ गए होंगे, animal, animal protection, animal roaming, animal development के लिए जो एक बेसिकली यानी एक स्पेसिफिक एरिया जो रिजर्व किया जाता है एनिमल कंजर्वेशन के लिए, wild life animal, wild life animal conservation के लिए, that we called wild life sanctuary. Number one, Bhagwan Mahavir wildlife sanctuary, ये गोवा में है। यही पूछा जाता है ज़्यादातर कि ये किस स्टेट में है, हर एग्जाम में यही पूछा जाता है। लेकिन कोई एक आध दो ही एग्ज़ाम ऐसे होंगे कि जिनमें पूछ लिया जाए कि कहाँ सिचुएटेड है, वरना अदरवाइज यही पूछा जाता है किस स्टेट में है। वेस्टर्न घाट ऑफ India पड़ता है गोवा, और गोवा में ये सिचुएटेड है भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। यहाँ पे बहुत से टेम्पल्स भी हैं और यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल मतलब बहुत ब्यूटीफुल सा व्यू है, सीन है। और ये क्या नाम है इसका? भगवान महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखिए इसका पहला नाम एक, जब इसको उन्नीस सौ उनहत्तर में वैसे इसको डिक्लेयर कर दिया गया था, लेकिन national park and wild life sanctuary दोनों का दर्जा कब दिया गया इसको? 1978 में, 1978 में। तो गोवा में ये सिचुएटेड है। दूसरा Chinnar, Chinnar wildlife sanctuary, Chinnar is located in Kerala, Kerala में है चिनार। और ये भी यानी डियर्स के लिए, टाइगर के लिए ये फेमस है। और क्या नाम है? चिनार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये भी एक बहुत अच्छी जगह पर है, मतलब केरला में, ठीक, याद रखना है आपको। तो next one is Bhadra wildlife sanctuary. Bhadra, Bhadra भी कहते हैं, भद्रा वाइल्ड भाई, भद्र, भद्रा या Bhadra wildlife sanctuary. It's situated in Karnataka. ये जो भद्रा रिवर है, भद्रा रिवर से लिया गया है भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये भोले नगरी और बाबू नगरी हिल्स के आसपास फैली हुई है, ये सराउंडेड है मतलब। और कहाँ? कर्नाटक का जो चिकमंगलूर टाउन, चिकमंगलूर टाउन है, चिकमंगलूर टाउन में ये फैली हुई है भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट वन कर्नाटका में, next one is Shoolpaneshwar wildlife sanctuary. Shul, Shoolpaneshwar wildlife sanctuary, it's situated in Narmada district of Gujarat. Narmada district of Gujarat, यानी गुजरात के नर्मदा डिस्ट्रिक्ट में ये सिचुएटेड है। क्या नाम है इसका? शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और ये सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में नेचर का बहुत कमाल है, मतलब एक नेचुरल सीन बहुत अच्छा है, एक बहुत अच्छा व्यू अगर जाए तो नेचर का मतलब एक कुदरत का एक फील कर सकता है ह्यूमन बीइंग। लेकिन वही बात है, रिस्ट्रिक्टेड एरिया है, बहुत मामूली सी रिस्ट्रिक्शन फ्री किया गया है, तो इसलिए बहुत मुश्किल है हम जैसे आम लोगों का जाना, ठीक। तो चलिए आगे चलते हैं। और ये जो भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये 1951 में बनी थी और ये शूलपनेश्वर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो नर्मदा डिस्ट्रिक्ट गुजरात में है, ये कब, ये कब डिक्लेयर हुई थी? ये डिक्लेयर हुई थी 1982 में, 1982 में, ठीक। ये गुजरात में है और Bhadra, Bhadra wildlife sanctuary Karnataka में, okay. Next one is Kawal wildlife sanctuary. Kawal wildlife sanctuary it's located in Kerala. ये एक कवाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक मानचूरियन डिस्ट्रिक्ट करके पड़ता है तेलंगाना में, वहाँ पे ये सिचुएटेड है। क्या नाम है इसका? कवाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। 1965 में ये बनी थी, 1965 में।
Next one is Dachigam, most famous Dachigam wildlife sanctuary, national park, Dachigam national park और दचीगम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये दोनों के नाम से जानी जाती है। और it's situated in near to Srinagar in Jammu and Kashmir, near to Srinagar in Jammu and Kashmir. ये भी एक बहुत बड़े एरिया में सिचुएटेड है। क्या नाम है इसका? दचीगम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सेंचुरी, माफ़ कीजिए, sorry to say, Dachigam wildlife sanctuary and we also called known as Dachigam national park. तो बोथ, ठीक है, national park and wildlife sanctuary Dachigam, Jammu and Kashmir, near to Srinagar. और ये जो कवाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बताई है मैंने आपको, ये टाइगर बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गवर्नमेंट ने इसको 2012 में। यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के साथ साथ ये तेलंगाना में गोदावरी डिस्ट्रिक्ट के तट पे भी पड़ती है ये गोदा सॉरी गोदावरी रिवर के, I am sorry, Godavari river के बैंक ऑफ गोदावरी रिवर, यानी near to bank of Godavari river पड़ती है तेलंगाना में। और इसको 2012 में टाइगर बायोस्फीयर रिजर्व भी डिक्लेयर कर दिया है गवर्नमेंट ऑफ India ने, याद रखना है आपको। Next one is Dandeli wildlife sanctuary. Dandeli, Dandeli wildlife sanctuary that that is situated in Karnataka. और ये जो दंडली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये north Karnataka, north of Karnataka में जो है पड़ती है, bank of Kali river near to, यानी बैंक ऑफ काली रिवर पे, कहाँ? बैंक ऑफ काली रिवर, ठीक है, याद रखना है आपको। एक आती है इधर यूपी में Hasinapur wildlife sanctuary, Hasinapur wildlife sanctuary, this also popular for most of species, यानी कि बहुत सारी स्पीशीज़ के लिए पॉपुलर है, है ना। जैसे कि क्या बताऊँ आपको, मस्क डियर, जहाँ भी कोई फेमस होगा, बहुत सारे बहुत सारे वाइल्ड लाइफ एनिमल के स्पीशीज़ के लिए ये फेमस है। बहुत पॉपुलेशन है यहाँ, वेरियस यानी various species of wildlife animal population. कहाँ? हसीनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कहाँ पे ये? इन यूपी, उत्तर प्रदेश। और ये 1984 में, सॉरी 1986 में, 1986 में हसीनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डिक्लेयर किया गया था। मतलब हमें हसीनापुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो मिली थी वो कब? 1986 में। ओके, इसके बाद एक आता है, देखें तो उसको कहते हैं चित्तानाडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और सीतानाडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। चित्तानाडी और सीतानाडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोनों ही नाम से जानते हैं। छत्तीसगढ़ में है ये, छत्तीसगढ़ में। इसको 1974 में, 1974 में इस्टेब्लिश हुई थी अंडर Animal protection act of 1972 यानी wild life animal protection act था 1972 उसके तहत ये 1974 में 1974 में डिक्लेयर किया गया था ये चित्तानडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और इसको कहते हैं लोग सीतानडी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, दोनों नाम से छत्तीसगढ़ में ये है। ओके? और ये जो चित्ता ये जो छत्तीसगढ़ का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसमें क्या है कि इसका देखिए सेंट्रल India का ये बहुत ये बहुत फ़ेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है सेंट्रल India की, और ये ये ग्रीन फ्लोरा और यूनिक फोना के लिए बहुत फ़ेमस है, यानी बहुत सारा फ्लोरा फोना यहाँ पे मिल जाता है। फ्लोरा मीनिंग प्लांट्स, यानी lots of types of plants, और fauna mean unique species of various species of wildlife animals, even wildlife animals and birds. ठीक है, तो जो पशु पक्षियों की जो बहुत सारी प्रजातियाँ मिलती हैं वो फोना में कंसीडर की जाती हैं, और फ्लोरा में क्या ग्रीननेस यानी प्लांट्स की बहुत सारी टाइप्स मिलती हैं, वेरियस टाइप्स। ठीक, ये सेंट्रल India का बहुत मोस्ट फ़ेमस जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ठीक, अब देखिए लास्ट एक और सुन लीजिए, दो और सुनिए लास्ट में। एक है Sathyamangalam, Sathyamangalam wildlife sanctuary, it's situated in Tamil Nadu, is situated in Tamil Nadu. ठीक है, तो तमिलनाडु में जो नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट है, जो तमिलनाडु में नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट है, Nilgiri sorry Nilgiri national park है, नीलगिरी नेशनल पार्क, तो ईरोड डिस्ट्रिक्ट, कौन सा डिस्ट्रिक्ट लगेगा? Erode district, Nilgiri national park और ईरोड डिस्ट्रिक्ट। तमिलनाडु में एक ईरोड डिस्ट्रिक्ट पड़ता है और ये नीलगिरी नेशनल पार्क, ये दोनों में फैली हुई है, यानी ये कंसीडर की जाती है नीलगिरी नेशनल पार्क के तहत और ईरोड डिस्ट्रिक्ट में ये पड़ती है। ठीक, याद रखिएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि इसमें समझने वाली बात ये है बहुत ही ज़्यादा, मधुमलाई, मधुमलाई नेशनल पार्क और बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटका, मधुमलाई भी तमिलनाडु में है, यहाँ तक ये बहुत ही मतलब दूर तक फैली हुई है। Thousand four hundred eleven square kilometre के एरिया में, thousand four hundred eleven kilometre के, सॉरी स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में, thousand four hundred eleven square kilometre area में ये जो है एक्सपेंडेड है, ठीक, फैली हुई है और बहुत ही एक्सपेंसिव भी है। क्या? बहुत ही एक्सपेंसिव भी है ये। कौन सी? नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में भी आती और रंगा और
ज़मीन पे देख के चले कर।
हाँ यस, रंगा स्वामी टेंपल तक इसमें मतलब ये छोड़िए, टेंपल का ये इंपॉर्टेंट नहीं है पॉइंट। तो बस आपको क्या याद रखना है कि Nilgiri biosphere reserve Erode district Tamil Nadu में मधुमलाई नेशनल पार्क तक फैली हुई है। और उधर कहाँ, ये Bandipur Karnataka, Bandipur national park most famous है वो भी, तो वहाँ तक ये फैली हुई है। और बहुत बहुत ही एक्सपेंसिव भी है, थाउजेंड यानी one thousand one hundred, one thousand four hundred eleven, one thousand four hundred eleven square kilometre के एरिया में ये लगभग फैली हुई है। बहुत एक्सपेंसिव इसलिए क्योंकि इसमें बहुत सारी स्पेशीज़ हैं, बहुत सारा इसमें वाइल्ड लाइफ एनिमल है, बहुत सारा फ्लोरा फोना यहाँ पर मिल जाता है। एक देखिए, एक है Salim Ali, Salim Ali wildlife sanctuary, this situated also in Goa, Salim Ali wildlife sanctuary. ये bird wildlife, birds, bird sanctuary actually क्या है, बर्ड सेंचुरी है। Salim Ali, Salim Ali most famous ornithologist, ornithologist of bird है अभी तक के India में। क्या India में बहुत ही फेमस अब तक के, अब तक के मोस्ट फेमस ऑर्थोनोलॉजिस्ट है, यानी जो बर्ड्स को ऑब्जर्व करते, अभी तक के बर्ड्स ऑब्जर्वर यानी बर्ड्स की ज़बान समझने वाले, ज़बान मतलब यही कहेंगे लैंग्वेजेस का काफ़ी, बर्ड लैंग्वेजेस का काफ़ी नॉलेज था इन्हें, तो अच्छा बर्ड ऑब्जर्वर थे सलीम अली। और Salim Ali, Salim Ali wildlife sanctuary कहाँ है ये, कहाँ है, गोवा में।
चल रहा है उधर
सलीम अली कहाँ, गोवा में, ठीक, याद रखना है, ठीक,
कुर्सी पे रख दे कुर्सी पे। अबे कुर्सी पे रख दे।
गोवा में। तो कौन सब अभी तक के आर्थोनोलॉजिस्ट यानी बर्ड ऑब्जर्वर हैं सब अभी तक के India में, ठीक है, नंबर वन के, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। थोड़ा सा बीच में डिस्टर्बेंस हो गया था क्योंकि someone is came, that's why, and, uh, two person <laughs> um, are here, तो दो लोग लगातार बातें कर रहे हैं तो इस वजह से आपको थोड़ा डिस्टर्ब हुआ, आई एम सो सॉरी। तो दो लोगों के बातचीत के दौरान अगर कोई डिस्टर्ब हुआ है तो I am so sorry, but I focused on my teachings only. अगर आपने थोड़ा सा भी डिस्टर्बेंस फील किया है तो I am extremely sorry, okay. तो all the best all of you, and I hope so कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Good night, take care of yourself, thanks for watching.